हमारे साथ जुड़े रहने के लिए Info Tube यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए।
अगर आप भी जानना चाहते हैं phonepe की मदद से किसी भी bank account में पैसा कैसे भेजा जाता है तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूं आप phonepe की मदद से किसी दूसरे के bank account में अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड डाल करके कैसे पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप भी phonepe की मदद से किसी भी bank account में पैसा भेजना चाहते हैं, लेकिन अगर आपको पता नहीं है phonepe की मदद से पैसा कैसे भेजा जाता है, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। phonepe से किसी भी bank account में पैसा भेजना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे phonepe ओपन करना है और यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब मुझे किसी के bank account में पैसा भेजना है तो सबसे पहले आपको phonepe ओपन करने के बाद करना क्या है, यहाँ पे transfer money के नीचे जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है सेकंड नंबर पे, टू मोबाइल नंबर पहला ऑप्शन है और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है टू बैंक और यूपीआई आईडी, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। पहले आपने जिस जिसको पेमेंट किया होगा सभी के अकाउंट यहाँ पे नीचे के साइड में शो हो जाएगा। आपको कोई नया अकाउंट में या फिर जो है किसी के अकाउंट में पेमेंट भेजना है तो नीचे के साइड में प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे आने के बाद आप जिसको भी पैसा भेजना चाहते हैं उसका कौन सा बैंक है आपको उससे पता कर लेना है। हम जिसको पैसा भेजना चाहते हैं उसका बैंक का नाम है पेटीएम पेमेंट बैंक। सिंपली हम इस पर क्लिक कर देंगे। अगर उसका स्टेट बैंक है तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और कोई अलग बैंक है तो यहाँ पे क्लिक करके आप उसका नाम सर्च करके भी जो है पेमेंट कर सकते हैं। हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद हमारे सामने दो ऑप्शन आ गया। पहला ऑप्शन है अकाउंट नंबर और दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे आईएफएससी कोड। दोस्तों आप जिसको भी पेमेंट करना चाहते हैं उसका पासबुक का फोटो मांग लीजिए या फिर उससे अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड पूछ लीजिए। तो चलिए यहाँ पे हम अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड डाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने अकाउंट नंबर और एफ तो यहाँ पे मैंने अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड डाल दिया। अब आपको जो नेक्स्ट का बटन देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक निक नेम नेम से ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और आप अपने याद के लिए कुछ भी यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली हम जो है कुछ भी डाल देते हैं। तो निक नेम में आप कुछ भी डाल दीजिए, अगर आप नहीं भी डालिएगा तो भी कोई बात नहीं, आपका पेमेंट हो जाएगा। सिंपली आपको प्रोसेस टू पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अमाउंट आपको यहाँ पे डालना जितना भी आप भेजना चाहते हैं। पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आप अपना यूपीआई पिन डाल दीजिए। पिन डालने के बाद आपको ओके वाला बटन पे क्लिक करना है और डायरेक्ट आपके bank account से आपके phonepe से उसके bank account में पैसा transfer हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से phonepe से किसी के भी बैंक में पैसा भेज सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइए। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।